हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है दो मिनट में तो Maggi कभी बनती नहीं है, तो पाँच मिनट एक्स्ट्रा लेके हम सुपर टेस्टी और डिलीशियस Maggi बनाएँगे। तो चलिए Maggi बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने सबसे पहले एक पैन लिया है, उसमें दो चम्मच मैंने तेल डाला है। जब तेल गर्म हो जाएगा तब मैंने यहाँ एक हरी मिर्च को बारीक काट के डाला है। अब हम इसमें दो बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर इसे एक मिनट तक हमें चलाते हुए पका लेना है। एक मिनट बाद प्याज हमारे इस तरीके से पक जाएँगे, हमें प्याज को गलाना नहीं है। अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और इसे मिला लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक हमें थोड़ा सा डालना है क्योंकि Maggi के टेस्ट मेकर में नमक होता है। अब हम इसे हाई फ्लेम पर चलाते हुए एक मिनट तक पका लेंगे। एक मिनट बाद मैंने यहाँ दो पैक टेस्ट मेकर डाले हैं और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें दो कप पानी डालेंगे और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब पानी में एक उबाल आने लगे तब यहाँ मैंने दो पैक Maggi नूडल्स डाल दिए हैं। Maggi नूडल्स डालने के बाद हमें इसे ढक्कन लगाकर दो मिनट तक हाई फ्लेम पर पका लेना है। दो मिनट बाद हम ढक्कन हटा लेंगे और ये हमारी Maggi बनकर तैयार है। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व करेंगे। मैंने यहाँ Maggi को एक प्लेट में निकाल दिया है, थोड़ा सा ऊपर से हरा धनिया डाल दिया है, थोड़ा सा मेरे पास चीज़ पड़ा था तो मैंने वो भी डाल दिया है। अगर आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। अगर ये रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।